आपकी इंस्ट्रॉक्टर सब्जेक्ट है हमारा जो इंट्रोडक्शन तो इंटर्नाशनल दिलेक्शन और आज हमारा लेक्टर नमबर थर्टी है तॉपिक तंबल गी हमारा तीसवा तंबल है ये ठापिक वैने जो जो विल्समार तम्स हम सब्सक्राइब यो बन सब्सक्राइब कि नाज नदेयर कोलरोड तंबल्लाइन के अनदेयर राप प्रड़ीन असका में लिगआ है लेकिन कुए हम बारे आपका लोलुन में पर्टेयरं इसके इंह PC बारे में पर्टेयरं इसी तरह हम ले अपजे वर्ड वार्फों देता है, कि वर्ड वार्फों का, क्या, मश्मा उसके पीछे क्या रबजन की, वो क्यों हुँ दुली, किस के दर्मयाऊं मुदी, उसका टाइम की लिग क्या था, और उसके अफेक्स, आप्तर अफेक्स, वो जो सारा कुछ हम दुछ तो आज का जो हमारा कॉप्री के हम वर्ल्ड वार्ट को डिस्कुस करने जा रहे हैं हम इसके लावा वैसे भी मॉल्टिकल टाइम्स में आपको बता चुती है कि यह दो ग्रूप्स के दर में मैं कि अलाइंस का अलाइंस का और एक्सिस का ते रहे हम उस वार्ट वार टू के अनधर सोवेटले आनि यह उसेस आर और अमेरिका का अलाइंस और यह दोने प्रिक्साइ़ के तो यह दोने की तिन साथ वे नटी अगेस्गेश गजिड़क के तो जोने की दोने अपक्त है तो फिर इस वार के बाद की लोगों का एक पिनिया जो इसी अगरेक्ट कावर्स आई और फिर दुल्या दैसी को बाइट गालर के लिए चाहिए तो हम अभी वार्ड वार टू और इसकी क्या रिजिंस की और इसकी क्या अस्तर अप्ट से इसको लेकिन चाहिए Second World War 2, also known as a Second World War, was a global war that lasted from 1939 to 1945 and 6 saal आपकी ये जंग जारी है Through related conflicts began earlier, it involved the vast majority of the world's nation, including all of the great powers, eventually forming two opposing military alliances, the allies and the Axis It was the more widespread war in history, one junsi है वो भी एक वार्ड थी लिगी उतनी सप्रेड़न ने थी जतनी आपकी World War 2 थी And directly involved, both had 100 million people over 30 countries, in a state of total war, total war हम पर चुके हैं जिसमें जो फोज है वो हमला करती है जो आपकी आर्मी उती है, दूसरी territory के ओपर और उनको अपनी विल के मताबिक उसको पर कबजा करने की कोशिश करती है, अपने पुरे resources को इस्तमाब करती हैं The major participants through their entire economic, industry and scientific capabilities behind the war effort, erasing the distinction between civilians and military resources वो कहने हैं कि सबसे ज़्यादा history की अभी तक कि फैली भी war है, जिसके अंदर 100 million people और 30 ममालिक तक इन war थे, एक total war थे, यानि कि full army attack के साथ, अपनी full resources के पाए और जो major participants हैं उन्होंने अपनी economy, industry, scientific and quality, सब कुछ इस war के उपर लगा दिया पाए और यहां पर कोई भी raising the civilians or military resources के दर्मयान कोई distinction ही नहीं रहे हैं यानि कि पो जो major participants हैं उन्हें अपनी हार तरह का resource is war के अंदर जोंक दिया था Marked by mass mass deaths of civilians including the holocaust in which approximately 11 million people were killed and the strategic bombing of industrial and population centers हैं तबाहों बर्बाद हो रहे हैं इस second world war killed in which approximately 1 million workers थीके massive death suite is famous civilians के लिया हैं और including holocaust holocaust जिसके अगे लिवम मिलीन पीपल लो के लोगा के लोगा थे destructive bombing industrial interpopulation हर जीम तबाहों परबाद हो रही हैं इस second world war killed and which including the atomic bombings of Hiroshima and Nagasaki, it resulted in an estimated 50 million to 85 million fatalities. यानि के एक जो bomb भी, Hiroshima और Nagasaki के उपर, जो अमेरिका में bombing की, उसके इंदर रुखा जाता लोग तबाव हुए। और Nagasaki, Hiroshima के बारे में कहा जाता है, वाभी उथे nuclear bomb ठेंटा लिया था। कहते हैं कि वहाँ पे काफी जादा जो नहीं आने अबनी नसले हैं, उनके अंदर भी उस bomb के effect पाईगी थे। यानि जो new generation आती थी, उनके अंदर भी बीमारियां वो ट्रांस्पूर भी, काफी बच्ची एपाहज पैदा होते हैं, जो उस bomb के effect थे। और कहीं अर्से ताक उस इलाके के ओपर कोई फसन नहीं होगी, यानि nuclear जो bond हो उसे इतनी बड़ी तपाहजी रहता है। अच्छे टाइम लाइन देखते हैं कि किस टाइम लाइन में क्या-क्या होता। तो हमने कहा कि ये थर्टी नाइन से स्टार्ट हुई थी और फॉर्टी फाइब तक फिस लोगी और फॉर्टी फाइब तक ये चल गया। तो छे साल में हम जरा टाइम लाइन देखते हैं किस टाइम लाइन में क्या-क्या activities होती रही है। तो अब हम अपनी टाइम लाइन स्टार्ट करते हैं। जो वार उन जर्मिनी तू डेज लेकर। प्रतलट ने जो पॉल एंटार्स के ओपर अपर हमला कर दिया 1 स्टंबर को और जो बृतन और फांस थी उन्होंने डेकलियर वार उन जर्मिनी दो दिन के बाद करते हैं। इसके बारे में जो हिस्ट्री में कहा जाता है कि जो हिटलर था ये अपने फोजियों को को एक मेडिसन देता था जिससे वो उनके अंदर जादा ताकत आती थी और वो जादा दे जाग के लड़ सकते थे और जब इन्हों ने पैरिस के उपर हमला करने का प्लान किया तो पैरि जादा शहर है उन्हें पैरिस को खाली करती है और उनको कहा कि आप आकर खुदी कब्सा कर लो क्यानी कि इसके अंदर तबाही जंगी और वो ना कर उसके तोड़ नहीं करें और हिटलर का यह हैलता है कि बरतानिया के अंदर भी इसको ऐसा ही मिलेगा कि लोग खुदी चोड अधिन बरतानिया पुरा रिजिस्ट ही और एक पुरी जंग जंग से लिए वो इसको श्टार वेगा 1940 1318 सार्थ 1 जंग जर्म बालेंसा स्वार्थ 1 जर्म ऐसरी पर लेंस बेलिजिया थोल्ढ इंग्रानिया बिजिस्ट है विजिस्ट्री इन बाला वाटमीर ने फॉर्सा स्वाली का इस बीडिजियों ठालविटर्टृंजियों जिटलर झालिजिए लिजिए Japan's operation Barbossa, the invention of Russia, the blitz continues against Britain's major cities, allies take to both in North Africa and this is German's attack, Japan attacks per harbour and the US enters the war. In 1941, US war entered into the war, the allies were in the US, European countries, America, Russia, the allies were in the US, which were in the US, Japan, Germany were in the US. 1942, Germany suffered setbacks at Stalingrad and EA Alarmine, Singapore falls to Japan's infantry, around 25,000 prisoners taken, American naval victory at Battle of Midway, June marks turning point in Pacific Wars, mass murder of Jews' people at opposites began. 1943, my surrender at Stalingrad marks Germany's first major defeat, allied victory in North Dekra enables invasion of Italy to be launched, Italy surrenders but Germany takes over the battle, British and Indian forces fight Japanese in Burma. 1944, my allies landed at Anzio and Bomb Monastery at Montecorcio, Soviet offence scattered space in Eastern Europe, day the allied invasion of France, Paris is liberated in August, bomb liberated by the US of Kenya and I-Jima bomb. 1944, my allies landed at the Ukraine, Moon primer, she surrendered at theением of the흑, a अटली रिप्लेस्ट चॉर्चल्स आफ्टर अटोमी बंस आउट्रॉप्ट नियोश्यमियन नापसाथी, जपान सरेंडर ओन 14 अगस। हिटलर ने सुइसाइड कर ले और उसकी अवाफोज ने भी कर लंग में को सरेंडर करती है। वह जपान के उपर जब बंबें हुगी तो 14 अगस ने भी सरेंडर करती है। हिटलर के बारे में काफी कुछ का हो जाता है कि कुछ थाप है कि उसकी बारे में है। तो इससनों कर खुशी की बिडियोड वर्टेवर बीशिशक प्रणा करतीह ने भीमर्तिश ने द कर दोतक है। मैं को सिंठर रगना चालिण की बारा में लिए कि ड्मारे जोलें हुई का नु ने प्धांसर के उखätte्यांग हुआ। वो क्या था कि जब अधी जर्मनी को फूरा शिकस्त आसिन नहीं हुए तो उन्होंने अजान हो रही है उच्छा तो मेडिया के बदे में कहा जबता है कि उनका रेवियो पॉस्त था उसने रेवियो पी कहना शुरू करती है कि जर्मनी भाल गया बलतानिया के फता हो गया यानि अभी यह जंग पता की तरफ नहीं गई थी लेकिन उसने पहले ही फॉर्पशागए करना शुरू करती है तो वो फोजी जो अपने मुख्तिक एलाकों में अभी वो अहारे नहीं थे या उनके लाकों पर कब्सा नहीं हुआ था जब उन्हें रेडियो पर ये सुना तो उनके तर मायूसी भाय था और वोफट से इलाके क्याते हैं जर्मनी फोजीयों में खुदबा खुद सरेंडर कर दिया कि उनको ये पता चला कि जी को फुछले लाकों से हार के आरे हैं तो उन्होंने सरेंडर कर दिया यानि कि आप तर मेंडिया आप से फैस्टर भी करवाता है आपके अंदर मायूसी भ कि जर्मनी हार गया तो उन बचार फोजीयों का मोराल इतना डाउनिया कि उन्होंने सरेंडर कर दिया तो यह एक मीडिया का बहुत बड़ा अपक्ट है हम अभी भी सिच्वेशन एक कोरोना वाली सिच्वेशन में देखा कि कि अभी जो चीजे नहीं भी हुई हमें मीडिया कि अभी वह सारी चीजें कराथा है और हम अपने मेंटली जिहनी तोर पे हम वह चीजें हार जाते हैं अचा जी में जित का जिस क्या तो यह उस तोर से एक मेडिया पर्पोगेंडा दी री अर्मार्मेंट ठीक है यह है जी जर्मनी ने अपना फिलाव शुरू कर दिया था जिसकी दडिए से फ्रांस ने अर्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार्मार् जिसकी डिदर से फ्रांस जोंसा है, उसके रिए बड़ी अलार्मिन सिचुएशन थी, कि जर्मनी उसके अंदर जोंसा है, वो जो एक लाइन उन्हें ड्रॉख की वी थी 1929 से लेकर उसको क्रोस करके उसके नदर दाखिल होने की कोशिश कर रहते है। This was a line of steel and contained fortifications stretching from Belgium to Switzerland and was called a gate without a fence, because Germany would be able to avoid it and make France via Belgium. France remained passive without Britain support. जो France है उसको भी Britain support चाहिए थी, क्योंकि France उसको डर गया था कि Belgium के रास्ते जर्मनी है वो इसके अपास दाहिल होने की कोशिश करेगा, क्योंकि Germany अपना पहलाओ Hitler की जो भी उसके था उसकी वादा से शुरू कर रहते है। Britain was sympathetic towards Germany and even signed an Anglo-German level treaty along Germany's navy took 35% of the size to the Royal Navy. जो भी British जोंसे थे वोग संपतिक है जर्मनी के तरफ तो इवेन उनमे जर्मनी के साथ एंग जर्मनी के साथ एंग जर्मनी के साथ एंग ट्रीटी आएं की थी कि जो रोयल नवी पोरस हो इग उसमें 35% जर्मनी नवी के लोग होने. जर्मनी के साथ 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 करनी और उसको कहाद मला रिया। डिटिन पोलिशी अपीजमेंट नेवल चेमबर लाइन बिकें बिटिश प्रमिनिस्टन on 28th May 1937 and followed the policy of appeasing Germany believing that all Hitler wanted to do was unite German-speaking people and so doing Hitler would break the treaty of Varsalius but Chamberlain did not believe Hitler would cause war Churchill disagree citing main camp where Hitler had written that Germany must regain land in the east by the power of the stars Chamberlain had misinterpreted Hitler's aims we have the benefits of hindsight the answers with Austria Austria fascist wanted to unite with Germany but shushing the Australia Chancellor wanting Austria to be interrupted he was unable to gain support from abroad France and the Little Antony so agreed to meet Hitler in Berlin he was pursued to accept Hitler's huntsman in India working in vain entries undersees inquirter leadership and shes inquirter invited Hitler to assist him on the 13th March 1938 troops from the way March entered Austria in a pugilistic on the arteries in favor of was recorded in favor of was recorded this were rigged by bias questioning Hitler made it seem that he had been invited into Austria in fact he had incited the Union Hitler gained the sudden land 29th September 1938 the sudden land was lost by Australia in the duty of said German 10th September 1999 and hereby Czechoslovakia gained 3 million German speaking people after the unsure the sudden German leader Colonel Henning demanded a union with Germany unable to receive help from France the cheese premier breeze mobilized along fearing war Chamberlain met Hitler on 3 akean at Burgess Garden Cordesburg and a Munich Munich everywhere negatis the reserve of its own now that gandhar it was signed by Hitler, Mussolini, Chamberlain and deadline, Venice was not present. It said Hitler could take the suttant land the following day without a pulpistic Hungary and Poland could take border districts from Czechoslovakia, Britannia and Germany would never go to Rome. Chamberlain's reaction on his return to England. Chamberlain announced that he had gained peace with honour, peace in over time, the majority rejoiced except Churchill. Hitler's reaction in public, Hitler seems satisfied, but in private, he explodes, saying that few Chamberlain has spoiled my entry into the pit. The Fall of Czechoslovakia in March 1939, Hitler forced Lithuania to give him Memel where most people spoke German. So far, Hitler had only taken German-speaking territory, so Chamberlain could still appease Hitler. However, in March 1939, Hitler threatened to bomb wage, so the three surrenders. Chamberlain realized appeasement had failed, so he began to leave Britain and granted peace in Poland. Nazi-Soviet Pact, the Rikwatan-Molotov Pact. By the summer of 1939, Hitler arranged to erase Poland war company. He realized that to invade Poland might be caused Britain to attack him from the west, but he was more concerned to avoid a Russia attack from the east. Therefore, to avoid a war on two fronts, he arranged the Nazi-Soviet Pact, which said that if either country went to war, the other would remain neutral. Hitler gained the chance to invade Poland, Hitler gained the chance to invade Poland with a war on one front, if Britannia supported Poland. Sceland of USSR gained time to rearm in case Hitler attacked him later, and the chance to gain the eastern half of Poland. and this would provide the USSR-Buffered zone. This would provide the USSR-Buffered zone. वह बहुत से पोजी जब लेके गया, जब फ्रांग से वो निकला और उसने रश्या को परामला करना था, तो रास्ते में इतना सक्थ सफ़ था, यह सक्थ सब्दी थी, तो इसकी बहुत साधी पोज जोंजी है, आधी पोज उसकी ठंड से मांगी है, और कहते हैं, उसको शिकर लुजिं रिटर्जिक्स, टैक्रिश्टिस, इस दालाइटिंग सब्सक्राइब, इसको पर बच्छे पोज़ बनी हैं, अगर आपको कोपी को मुक्खा मिले, तो सेकंड वर्ड वाल के उपोजी से देखना हूँ, मुवीस के बड़ा हूने बनाया, जदातार हॉलिवड वा इसको पर बच्छे पोज़ बनी हैं, तो उखको मुका मिले, तो एक उसका नाम ही आती है रहा, लेकिन वो एक फोजी को दूबने जाते हैं, उसको पर साली पोजी बनी है, इसके वर्ड वाल के उपार, तो वो भी बड़ी इच्छी मुका है, अच्छी, Chamberlain sent an ultimatum, a warning, with a threat saying that if Hitler did not withdraw from Poland, by 11 a.m. 3rd September, Britain would declare war, on September, 3rd September, Britain followed by France declared war on Germany, तो आप की पहले जितनी कोशन होते लिए, इसका भी साइन होगा, लेकिन जब पोलन के अंदर जर्मन ने उमर्मद आखना शुरुए, जब पोलन के अंदर जर्मन ने उमर्मद आखना और 39 के उपर उसके उपर हमला किया, और उसको फिर बरतानिया ने कहा कि तुमारे पास इतने ताइम है, दो दिल पर, तो तुम इसके इंदर से विल्ट्रा काजो, तो अगर नहीं करेगा, तो वह वार शुरू हो जाएगा, एटलर एंस तो रिनाइट जर्मन स्पिकिन और पास इंदर से विल्ट्रा बाइब नहीं करता है तो इस जर्मनी का जो पॉंट अवी था, जो इसके साथ दितने भी लोगते ही, जो फासिस्ट लोगते है, डिक्तेशिप को पसाम करते है, और यह कहते है कि जो नेशननिजम होता है, वो एक ही खों होती है, एक ही मजब ह है, और यह कि नसल होती है, मुतिए लोग नशमर में होती है, और कों क्या हो? यहुदी एक वों है, इसाही है इसकाए कि अधार दिफेंट मजब के लोग को बदाथे हैं, दिफेंट जुबाने बुलनेवाले हैं, तो नेशन नहीं है, वो वो कोँग नहीं है, वो कोँग अधा इस्वाम रहे हैं, इसलिए आपने देखा होगा, उसने जूरिस के साथ गाज़ लगा है इतली मौसलिणी वांटेट आपाशिस रोमन इंपार इंडा मेली के अचाता था और जपान के अचाता था तो ये उनकी वज़ा बनी इतलनके साथ लाईस पाता था था Communism and this way a cause of war and vice-wp Democratic powers were passive, USA isolated, France was unlikely and reluctant to intervene against Germany because he could not rely on Russians and American support बिल्टंपी udahी नौ बिली लिए भी जे मुट्रीय ठीकितिघू बिलेगर भग 120 मुट्राभी दाइस करतेर लेनी भेज्ञ कि पीजोरी magari यंदेजे decreased tranquil जेने इन जान आशरापकिटर्स ग।व्यास एलिए रेन देवेर्स्हाडू थेले सब्योंतिके बानॆट्स तो यह देमोक्राटिव पावर उन्से थी, वह यूस से जुन सा था, वह आइसोलेग था, फ्रेंस उनसा था, फ्रेंस उनसा था, वह प्रिलाई नहीं करता था, ब्रिटन जुन सा था, पहलो तो जर्मी के साथ संपतेक्टिब था, लेकिन उसके बाद वह अगेंस्ट हो गया, लीज अप नेशन जो उनसी है, वो फॉप रोपने से, तो यह था हमारा आज का लेक्टर, I hope आप वो समय चाहिए, मैं एक दफ़र इसको तो जोड़ा सा रिप्लीट कर देती, मुरी सेकिंड वर्ड वार का जो कॉजिस था, हिटलर जब आया, तो जितलर ने कहा के, वो वो उचाहता था कि वो उनकी जर्मनी के साथ मिल जाए, हिटलर एक वर्फिटी बड़ा सक्त आदू था, रवेचिट था, फाशिस था, डेमोक्रेर था, और रूल करना जानता था, उसने अपने साथ लोगना को मलाया, उसकी प्रमांदर थी इसी का, तो आपने लाटों को कि वो उसने पी राना चाहते हैं, और वो को जातो पही कि जो लोग जर्मनी बोलते हैं, वो सारी लाटों के वह लिए बर शानी बोटे हैं, पराण ऐसता अपनी जमीनों को रहना शुड़ी कि वेकिन पहले जो जर्मीनी साथ संब पर चाहते थे लिकिन बाद में इसे के वह तो जब पोलें करके और फ्रांस को भी आदर परा के जनूज उनसे वो उसके अंदर पाइल हो जाएगा उसके लागते पर्दा कर दियोगा उसके बर्तानिय अफ़ार की हमारा साथ भी पर हमारे मुट्पी बर्जिन के राज के शामिल हो जाएगा ति कि उसके लावट जब आईश कारें के रिफ पाइगा ने के वर्फ कारसा कर दो जिसाएगा हमारे मुट्पी ऑन मिलेकि और लेकिंगे पोलें के थरुफने पहला किया उस पर सक्तेंड़ कर राथ तर बर्तानिय इदिन भी वार जुंदीत के बर्ट नी खेल कर देख भी ए जापान का लाइन सोगे और वो कुमान माले के उनको गया था और कियों से सपोर्ज मी नहीं कि ये लाइन्स जार्मनी के साथ होगे और बाकी दूसरे साइट के होगे जमी चाता था अपरी दुनिया को रूल करना हिट लगता है ये खाफ था जापान जोड़ जावली अपनी ये बहाना चाता है लेकिन ये हुआ कि जब दूसरे साइट से अमेरका, बर्तानिया, युएस से साथ ये गृप में शामिल होगे तो इस तरह से इमेरे जॉन्मी में एक्सिस गृप को मरा दिया जल्मी कहें आंकर एक साथ फ्रांस तो हथ्यार डाले हैं बाकिन माले को जाए जल्दा चला कि हम आँ थे इतला भीक्ता है बहुत कुषी करी तुमकी फोचर में बहुता बहुता माल्सी था और इनोंने सरंदर कर गिया ऐसे तरह जपान को पजाम बाने कि विए जपान के जाए उस तरह से ये जान जोंसा और को जीए और दुन्या के लिए बहुत प्रेक आपका अमेरिका और एका आपका सोगत दूए बाताईया को भी बड़ा रुप्षान हुआ इसके तुशे लोकों में परिए इसके पसके पैसे ही नहीं देए, इसके जबाह होते है और उसको भी दुबारा बढ़ने में कापी काई लगा तो दो पावर एक पर आपकी तो यह था यह बैसिकली हमारे कोर्स आउटलाइंग में ताच नहीं है लेकिल काफी जबादा हम बार बार इसका जड़क सुनते हैं तो मैंने का इस कोर्स को भी करद रहते हैं ताकि हमें इसकी कुछ पता हों, दीज़न्स पता हों, कि क्या है रूजन की वर्ड़्वार, त कर दो कर दो शोनेगे, ताय होग आप समय दो हुट जोग जिए भुचिस है कर दो झाल